हे गाइस Madhuri's_kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही स्वादिष्ट सी रेसिपी परवल की। तो गाइस परवल की सब्ज़ी तो हम अक्सर बनाते हैं, लेकिन इस तरीके से आप बनाओगे ना तो उंगलियाँ चाटते रह जाओगे। बहुत ही अच्छी बनती है गाइस परवल की सब्ज़ी। तो गाइस परवल थोड़े पतले साइज़ में भी आते हैं और इस तरीके के मोटे साइज़ में भी आते हैं। तो परवल को मैंने अच्छे से धो लिया है। मैंने यहाँ पे बड़े वाले या यानी कि मोटे वाले परवल ही यूज़ करे हैं। तो इसको इस तरीके से काट लिया है। बीचों बीच इस तरीके से चार कट्स लगा लिए हैं ताकि परवल जो है अंदर तक पक जाए। आप चाहे तो इसको राउंड शेप में भी काट सकते हो, लेकिन मुझे इस तरीके से ही बनाना था। तो दिखने में भी थोड़ा सा मतलब डिलीशियस दिखता है ना, तो खाने में भी मज़ा आ जाता है। तो कढ़ाई में मैंने डाल लिया है चार पाँच चम्मच जितना तेल और इसको है ना अच्छे से फ्राई कर लेना। हमें फ्राई करने के लिए ज़्यादा तेल कढ़ाई भर के या आधी कढ़ाई ऐसे कुछ भी लेना नहीं है, बस चार पाँच चम्मच तेल में ये फ्राई हो जाएँगे। तो गाइज़ ये थोड़ा सा मतलब नरम होने में टाइम लगता है। तो आप क्या कर सकते हो कि दो से तीन मिनट के लिए प्लेट को ढक कर के रख दीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने लो फ्लेम या एकदम मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए ढक कर के रख दिया था। और हमारे जो परवल है ना सॉफ्ट हो चुके हैं, यानी कि फ्राई हो चुके हैं थोड़ा बहुत। तो इसको फिर से मिला लेकर दूसरी साइड से भी फ्राई कर लेते हैं। इससे क्या होगा, सब्जी में स्वाद ज़्यादा आएगा, अच्छा लगेगी सब्जी। आप चाहे तो डायरेक्टली भी डाल सकते थे, लेकिन इस तरीके से बनाओगे ना तो गाइस थोड़ा सा फ़र्क आएगा, थोड़ी सी सब्जी जो है ना स्वादिष्ट लगेगी। तो सारे परवल जो है फ्राई हो चुके हैं, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस थोड़ा सा इसका जो कच्चा फ्लेवर होता है ना उसे कम करना है हमें। तो सारे परवल को मैंने निकाल लिया है। उसी कढ़ाई में मैं डालूँगी आधा चम्मच जीरा और दो बड़े प्याज कटे हुए। तो इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। और हाँ गाइस, इसमें अदरक लहसुन पेस्ट भी जाता है लास्ट में, लेकिन मेरे पास अभी नहीं था, इसलिए मैंने दरदरा ही कूट लिया है अदरक और लहसुन को। तो पाँच से छः कलियाँ लिए है लहसुन के और थोड़ा सा ही अदरक मैंने कूट कर डाल दिया है। इसको अच्छे से ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो गाइज़ यहाँ पे थोड़ा सा प्याज जो है ना ज़्यादा भी ले सकते हो और अदरक लहसुन जो पेस्ट अगर आप डालते हो तो अभी मत डालिएगा, वरना कढ़ाई को चिपक जाएगा और आपके जो ऑनियंस हैं ना अच्छे तरीके से पक नहीं पाएँगे। तो यहाँ पे हो चुका है ऑनियन ब्राउन। तो एक चम्मच मैं डाल रही हूँ बेसन। तो गाइस बेसन की वजह से क्या होता है कि ग्रेवी को थोड़ा सा थिकनेस आती है, तो ग्रेवी भी अच्छी बनती है टेस्ट में।
और ऊपर से इसको थिकनेस भी आती है ग्रेवी को। तो इसीलिए हमें किसी सब्ज़ी में अगर हमारे पास क्रीम या मलाई अवेलेबल नहीं हो या दही भी नहीं हो तो इस तरीके से एक चम्मच या आधा चम्मच बेसन डाल लीजिएगा का जब भी आप ऑनियंस वगैरह फ्राई करते हो। तो गाइज़ यहाँ पे बेसन के साथ ऑनियंस भी थोड़ा सा फ्राई हो रहे हैं। अच्छी सी खुशबू जब आने लगे ना तो तब जाके हमें डालने हैं मसाले। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच भर के लाल मिर्च पाउडर ली है और थोड़ी सी ही हल्दी। इसको भी थोड़ा सा भून लेते हैं, वरना मसाले जो है ना एकदम कच्चा फ्लेवर देंगे, इसीलिए थोड़ा सा भून लेना है। और गाइज़ यहाँ पे अगर आपका मसाला जलता है तो दो तीन छींटे मार दीजिएगा पानी के, यानी कि आधा स्पून वगैरह पानी यहाँ पर डाल सकते हो मसालों को पकाने के लिए। लेकिन मैंने लो फ्लेम पे ही मिर्ची को यानी कि मसालों को भून लिया है। और यहाँ पे ली है मैंने चार से पाँच टमाटर की प्यूरी। तो ये कच्चे टमाटर की ही प्यूरी है क्योंकि हम इधर पका लेंगे कढ़ाई में ही ऑनियन के साथ। तो गाइस इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और टमाटर जाने के बाद नमक का जाना तो ज़रूरी है। तो थोड़ा सा डाल दिया है नमक स्वाद अनुसार, बाद में मैं फिर से डालूँगी टेस्ट करने के बाद। तो इसको अच्छे से मिला ले और अभी इसको पकने देते हैं जब तक कि तेल ना छोड़े, यानी कि टमाटर जो है कच्चा फ्लेवर इसका ख़त्म ना हो या टमाटर में जो भी पानी है वो पूरा ख़त्म ना हो तब तक हमें पका लेना है। तो गाइज़ यहाँ पे तेल का इस्तेमाल बिल्कुल थोड़ा किया है क्योंकि परवल में भी हमारा जो तेल है ना बाद में सब्जी के साथ या ग्रेवी में आ जाएगा, इसीलिए मैंने जितना तेल था ना कढ़ाई में उतना ही लिया है। और बेसन की वजह से ना ये तले को चिपक सकता है, तो बीच-बीच में हमें इसे मिक्स करते रहना है। तो गाइस इसको है ना तीन से चार मिनट लगेंगे पकने के लिए लो फ्लेम पे। तो बेसन भी हमारा अच्छे से भून चुका है और टमाटर भी कढ़ाई छोड़ने लगा है। तो गाइस हमारी जो ग्रेवी का टेक्सचर है ना बहुत बढ़िया आएगा और कच्चा फ्लेवर भी नहीं आएगा टमाटर का। जब कढ़ाई छोड़ने लगे ना टमाटर तो तब जाके हमें ऐड कर देना है पानी को। तो गाइस यहाँ पे पानी आपके हिसाब से डाल सकते हो। मैंने अभी थोड़ा सा ही एक गिलास पानी डाला है, इसको अच्छे उबाल आया है और यहाँ पे मैंने डाल दिया है गरम मसाला। तो अगर पानी की ज़रूरत हमें फिर से लगेगी तो फिर से ऐड करेंगे, अभी के लिए इतना ही काफ़ी है। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो ग्रेवी जो है थोड़ी सी गाढ़ी है ना बेसन की वजह से, तो टेस्ट भी अच्छा आता है बेसन की वजह से। और हमने जो परवल फ्राई करके रख दिए थे ना उसको डालकर पका लेना है। तो गाइज़ यहाँ पे अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिएगा और पानी की मात्रा अभी मिनिमम है, अगर आपके, आपको ज़रूरत पड़ती है तो फिर से ऐड कर दीजिएगा। अभी रख दिया था मैंने तीन से चार मिनट के लिए। तो यहाँ पे देखिए हाई फ्लेम पे मैंने रखा है गाइज़, क्योंकि परवल जो है अच्छी तरीके से पकने चाहिए। तो एक बार इसको चेक कर लीजिएगा परवल पके हैं कि नहीं। और ग्रेवी आप देख सकते हो अभी पतली लग रही है, लेकिन पकते पकते ये बहुत गाढ़ी हो जाएगी गाइस। तो परवल को एक बार चेक करें, अगर कच्चा है तो फिर से पानी डालकर आप पका सकते हो या इसी पानी में पकने दे सकते हो। आपको ज़्यादा ग्रेवी वाली सब्ज़ी चाहिए तो आप पानी डाल दीजिएगा, वरना इसको इतने ही पानी में पकाइएगा। लेकिन मुझे ये सब्ज़ी चपाती और चावल के साथ भी खानी थी, इसीलिए मैंने फिर से पानी को ऐड करा और नमक थोड़ा सा है ना कम लगा, इसलिए मैंने नमक को भी डाल दिया है। तो गाइज़ यहाँ पे थोड़ा सा धनिया पाउडर अगर आपके पास हो तो उसको भी डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। फ़िलहाल मेरे पास नहीं है। तो गैस पानी मुझे थोड़ा सा कम लगा और परवल भी कच्चा है, इसलिए मैंने पानी को ऐड करना है, वरना आप पानी मत डालिएगा। तो अभी इसे फिर से पका लेते हैं दो सौ चार, दो से चार मिनट के लिए हाई फ्लेम पे। तो गाइज़ ये आपके गैस के ऊपर और आपके परवल के ऊपर डिपेंड है कि कितना पकाना है। जब तक ये सॉफ्ट ना हो तब तक हमें पका लेना है। करीबन चार से पाँच मिनट हो चुके हैं हाई फ्लेम पर और हमारे यहाँ परवल जो है अच्छे से सॉफ्ट होकर, ज़्यादा सॉफ्ट भी हुए ना तो सब्ज़ी खाने में अच्छी नहीं लगती है, लेकिन अभी पक कर के रेडी है। तो गाइज़ यहाँ पे मेरे पास साइड में ही दूध वाला भगोना था, इसीलिए मैंने इसकी जो मलाई है ना फ्रेश वो निकाल ली है, तो इसको भी मैं डाल दूँगी। थोड़ा सा हरा धनिया डालना है और एक दो चम्मच मलाई डाल लेनी है। मलाई डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, बस साइड में मुझे दिख गई इसलिए मैं ऐड कर रही हूँ, ये बिल्कुल भी मत डालिएगा, ऐसे कुछ भी नहीं है, बहुत अच्छी बनती है। फ्रेश क्रीम या मलाई डालने से थोड़ा सा मीठापन आ जाता है और सब्जी में जो स्वाद होता है ना वो बढ़ता है। इसीलिए मैं कभी-कभी पास में ही अगर मलाई पड़ी हो या दूध पड़ा हो तो मैं यूज़ कर लेती हूँ मलाई को। तो यहाँ पे मलाई को डालकर एक आध मिनट हमें पका लेना है फिर से, ताकि जो मलाई है ना इस सब्जी में या ग्रेवी में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। तो गैस हमारी परवल की सब्जी बन करके रेडी है, बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। इस तरीके से आप भी एक बार ट्राई करिएगा, बहुत बढ़िया बनती है गैस। तो आज की ये मेरी रेसिपी आप सभी को कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।